तो देखते हैं यहाँ पे क्वेश्चन नंबर 24 में हमसे क्या पूछा गया है। Distinguish between a gamete and zygote, explain their roles in sexual reproduction. तो हमें यहाँ पे gamete एंड zygote का डिफरेंस बताना है और उसके बाद हमें यहाँ पे बताना है कि सेक्सुअल reproduction में इन दोनों के क्या रोल्स हैं। तो सबसे पहले मैं यहाँ पे दोनों के डिफरेंस की बात कर लेता हूँ, गैमेट्स की एंड zygote की। तो gamete हमारे यहाँ पे क्या होते हैं, सेक्सुअल सेल्स होते हैं जो कि यहाँ पे reproduction में हेल्प करते हैं। तो जो हमारे यहाँ पे मेल gamete होता है इसको हम यहाँ पे क्या बोलते हैं, स्पर्म बोलते हैं, और फीमेल गैमेट्स को हम यहाँ पे क्या बोलते हैं, ओवम बोलते हैं या ओवा बोलते हैं। तो जो यहाँ पे zygote की फॉर्मेशन होती है वो यहाँ पे फर्टिलाइजेशन के प्रोसेस के बाद होती है। उसमें हमारे यहाँ पे क्या होता है, male gametes and female gametes आपस में मिलते हैं, उसके बाद यहाँ पे फर्टिलाइजेशन होती है और उसके बाद यहाँ पे क्या होती है, zygote की फॉर्मेशन होती है। अब यहाँ पे बात कर लेते हैं इसके सेकंड डिफरेंस की। तो गैमेट्स यहाँ पे क्या होते हैं, अनफर्टिलाइजेशन रिप्रोडक्टिव सेल्स होते हैं। यहाँ पे फर्टिलाइजेशन नहीं होती क्योंकि यहाँ पे दोनों अभी क्या है, सेपरेट है, दोनों आपस में अभी नहीं मिले। जबकि यहाँ पे zygote में यहाँ पे क्या होता है, दोनों आपस में मिल जाते हैं, तो इसको हम यहाँ पे फर्टिलाइज एग बोल सकते हैं या फर्टिलाइज ओवम बोल सकते हैं। अब यहाँ पे बात कर लेते हैं इसके थर्ड डिफरेंस की। तो यहाँ पे होता क्या है, जो यहाँ पे मेल एंड फीमेल गैमेट्स आपस में मिलते हैं तो वहाँ पे क्या होता है, फर्टिलाइजेशन होता है, और फर्टिलाइजेशन के बाद यहाँ पे क्या होता है, zygote की फॉर्मेशन होती है। तो zygote यहाँ पे फर्टिलाइजेशन के बाद की प्रोसेस होती है और वहाँ पे क्या होता है, डेवलपमेंट होता रहता है, और उसके बाद यहाँ पे क्या होता है, वो ऑफ स्प्रिंग्स प्रोड्यूस करते हैं या बोल सकते हैं न्यू बॉर्न बेबी प्रोड्यूस होंगे। और जो हमारे यहाँ पे गैमेट्स होता है इसको हम यहाँ पे क्या बोलते हैं, रिप्रोडक्टिव सेल्स बोलते हैं, या हम इसको सेक्स सेल्स भी बोल सकते हैं। ये हमारे यहाँ पे सेक्सुअल फर्टिलाइजेशन में क्या करता है, हिस्सा लेता है। तो जो यहाँ पे गैमेट्स होते हैं वो हमारे यहाँ पे क्या करते हैं, जेनेटिक मटेरियल्स को कैरी करके चलते हैं। मतलब कह सकते हैं जो हमारे यहाँ पे डीएनए होता है उनको यहाँ पे क्या करते हैं, कैरी करके चलते हैं, और वो हमारे यहाँ पे क्या करते हैं, क्रोमोसोम्स को भी एक जीन से दूसरे जीन्स में क्या करते हैं, ट्रांसफर करने में हेल्प करते हैं। और जो यहाँ पे zygote होता है, zygote की फॉर्मेशन कब होती है, जब यहाँ पे मेल एंड फीमेल गैमेट्स आपस में क्या होते हैं, मिलते हैं इन सेक्सुअल reproduction. और जो यहाँ पे zygote होता है उसमें हमारे यहाँ पे क्या होते हैं, दोनों पेरेंट्स के क्या होते हैं, डीएनए होते हैं, या कह सकते हैं उनमें दोनों पेरेंट्स के क्या होते हैं, जेनेटिक इंफॉर्मेशन होती है जो वो आगे कैरी करके चलते हैं। और उसके बाद जो यहाँ पे zygote होता है वो यहाँ पे क्या होता है, रिपीटेडली डिवाइड होता रहता है, और उसके बाद वो यहाँ पे ऑफ स्प्रिंग्स प्रोड्यूस करेगा, या कह सकते हैं न्यू बॉर्न बेबी या न्यू इंडिविजुअल प्रोड्यूस होगा। तो होप आपको इस क्वेश्चन का आंसर समझ में आ गया होगा। अब हम चलते हैं अपने नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ।